हेलो स्टूडेंट, मैं हूं डॉक्टर क्षितिज गोस्वामी और आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल VET manTRA में। तो डियर स्टूडेंट्स, आपको पता है कि अब केवल एक हफ्ता रह गया है rpvt के एग्ज़ाम के लिए और 11 सितंबर को आपका मतलब नेक्स्ट संडे को ये पेपर होने वाला है और इसलिए आपको अब इन नेक्स्ट सेवन डेज़ में, छः दिनों में, सात दिनों में क्या करना चाहिए, कौन से टॉपिक्स जो हैं हमें उन्हीं पर ही फोकस करना है और बाकी के टॉपिक्स को हम एक बार दरकिनार भी करें तो इन सात दिनों के अंदर अंदर हमें फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी में क्या क्या चीज़ों को टच करना है वो आज मैं आपको एक क्विक वीडियो में बताने वाला हूँ। आइए देखते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे बायोलॉजी की। तो बायोलॉजी में इलेवेंथ और ट्वेल्थ के दोनों टॉपिक्स में जो सबसे ज़्यादा, दोनों जो यूनिट्स हैं उसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है वो है प्लांट्स का क्लासिफिकेशन और एनिमल्स का क्लासिफिकेशन। तो पहला पॉइंट आप नोट कर लीजिए अपने कॉपी और पेन में, साथ में लेकर के चलिए कॉपी पेन को कॉपी में नोट कर लीजिए। प्लांट किंगडम और एनिमल किंगडम एक बार आप रिवाइज करेंगे इन सेवन डेज में अच्छे से, यहाँ पर पूरे पूरे क्वेश्चन बनने के चांसेस हैं। दूसरा आप पढ़ेंगे यहाँ पर animal human physiology, human physiology और प्लांट फिजियोलॉजी, बट वो फिर भी कम इम्पोर्टेंट रहेगी as compare to plant classification और एनिमल क्लासिफिकेशन। मैं आपको ऑलरेडी वीडियो में ये चीज़ बता भी चुका हूँ। अगर आप ट्वेल्थ बायोलॉजी में आते हैं तो ट्वेल्थ बायोलॉजी में रिप्रोडक्शन वाली यूनिट बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चाहे वो प्लांट रिप्रोडक्शन से रिलेटेड हो, चाहे वो ह्यूमन रिप्रोडक्शन से रिलेटेड हो, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस यहाँ पर बनेंगे, इसलिए इस पर आपको फोकस करना है इन सिक्स टू सेवन डेज के अंदर। दूसरा आप पढ़ेंगे जेनेटिक्स। जेनेटिक्स में चाहे वो बॉटनी की जेनेटिक्स हो, चाहे वो ह्यूमन जेनेटिक्स हो और या फिर मॉलिक्यूलर जेनेटिक्स हो, DNA, protein synthesis, transcription, genetic codon, ये सभी इस पर अच्छे से फोकस रखेंगे। तो रिप्रोडक्शन वाली यूनिट और जेनेटिक्स वाली यूनिट काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। दूसरा जो है इवोल्यूशन आपको अच्छे से पढ़ करके जाना होगा। <clears throat> तीसरी इंपॉर्टेंट चीज स्टूडेंट आप पढ़ेंगे यहाँ पर बायोटेक्नोलॉजी के कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स। एक्स्ट्रा मतलब आउट ऑफ एनसीईआरटी, क्योंकि यहाँ पर साइंटिस्ट के नेम और कुछ एक जो चीज़ें एनसीईआरटी से बाहर से पूछी जाती हैं वो जरूर जरूर आप करके जाएंगे। तो बायोटेक्नोलॉजी से एनसीईआरटी से बाहर से भी क्वेश्चन बन सकता है। Last but not the least, biology में आप पढ़ेंगे इकोलॉजी। इकोलॉजी में भी आप पढ़ेंगे इकोसिस्टम, क्योंकि इकोलॉजी में आपको पता है एनसीईआरटी में चार यूनिट्स, चार चैप्टर्स दिए गए हैं, बट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है इकोसिस्टम। तो इकोसिस्टम को अच्छे से करके जाइएगा। ये बात हुई बायोलॉजी की, जिसमें मैंने आपको जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो बता दिए हैं। अगर हम फिजिक्स में आते हैं तो फिजिक्स में आपको सबसे इंपॉर्टेंट करना पड़ेगा वन डी, टू डी और थ्री डी मोशन। इलेवंथ फिजिक्स में one D, two D, three D motion अच्छे से करके जाइएगा। दूसरा इंपॉर्टेंट टॉपिक रहने वाला है उसमें ग्रेविटेशन। ग्रेविटेशन पर काफ़ी क्वेश्चंस बनते हैं, मैं आपको ऑलरेडी एक वीडियो बना के दे चुका हूं उस पर। इसके अलावा आप उसमें देख सकते हैं केटीजी और थर्मोडायनेमिक्स, इस पर काफ़ी क्वेश्चंस बन सकते हैं। या फिर आप जा सकते हैं जो यंग प्रत्यास्था गुणांक है, इलास्टिसिटी, उस पर भी थोड़े बहुत क्वेश्चन बन सके बन सकते हैं। तो तीन चार टॉपिक्स ऐसे हैं फिजिक्स के जो कि आपको इलेवंथ के अच्छे से करके जाने। Work energy power, work energy and power, ये भी काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर रहने वाला है। ट्वेल्थ फिजिक्स में इलेक्ट्रोस्टैटिक्स या फिर रे ऑप्टिक्स की बात करूं और करंट इलेक्ट्रिसिटी की बात करूं, electrostatics, ray optics, current electricity और साथ में जो ज़्यादातर जो आप देखें क्वेश्चंस बनने वाले हैं वो है न्यूक्लियर फिजिक्स के, जिसमें आप अल्फा बीटा गामा रेज या फिर न्यू जो आप नाभिकीय अभिक्रियाएं देखते हैं उस पर क्वेश्चन बनने के चांसेस रहेंगे फिजिक्स में। तो आप ये चैप्टर्स को अच्छे से मजबूत करके जाइएगा। लास्ट में हम देखें केमिस्ट्री में, तो केमिस्ट्री में सबसे पहले अगर इलेवंथ केमिस्ट्री में बात करें तो एटॉमिक स्ट्रक्चर, मोल कंसेप्ट और केमिकल बॉन्डिंग, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, और आयोनिक और केमिकल इक्विलिब्रियम, ये अच्छे से पढ़ के जाइएगा। साथ साथ में आपको ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में पढ़नी है रिएक्शन मैकेनिज्म, आईयूपीएसी और एरोमेटिक कंपाउंड्स के जो प्रॉपर्टीज होती हैं वो, तो ये इलेवंथ फिजिक्स में करके जाइए। और ट्वेल्थ फिजिक्स में वापस से हम देखें सॉल्यूशन में, केमिकल काइनेटिक्स में, इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में, इस पर अच्छे क्वेश्चन बनेंगे। प्लस आप देखेंगे कि पी ब्लॉक और डी ब्लॉक, उससे काफ़ी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। और लास्ट में आप ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में alcohol ether phenol, alcohol ether phenol के कई क्वेश्चंस बन सकते हैं, कार्बोनिक कार्बोक्सिलिक एसिड पर क्वेश्चन बन सकते हैं, एल्डिहाइड कीटोन पर। तो ये जो रिएक्शंस, पर्टिकुलर नेम रिएक्शंस पूछी जाएंगी वो आपसे alcohol ether phenol, carboxylic acid और एल्डिहाइड कीटोन में से पूछी जाएंगी। तो ये मैंने आपको मोटे मोटे तौर पर बायोलॉजी, फिजिक्स और केमिस्ट्री के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बताए हैं। वीडियो को दो तीन बार अच्छे से देख लेना, जो जो टॉपिक्स मैंने क्विकली यहाँ पर बोले हैं उनको एक बार आप नोट कर लीजिएगा, वही टॉपिक्स आपको इन छः सात दिनों के अंदर रिवाइज करने हैं। All the best students.